दुनिया के सबसे वीरान शहर जहाँ आज कोई नहीं रहता। दुनिया का कोई भी शहर बिना वहाँ के लोगों के पूरा नहीं हो सकता। लेकिन दुनिया में कुछ ऐसे भी शहर हैं जहाँ कोई भी इंसान नहीं रहता। ये शहर सालों से वीरान पड़े हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही शहरों के बारे में बताने जा रहे हैं, तो आइए जानते हैं। किजोंगडोंग, नॉर्थ कोरिया। इस गाँव में आज कोई नहीं रहता। उन्नीस सौ तिरपन के बाद यहाँ के 200 परिवार गाँव छोड़कर दूसरी जगह बस गए। दुनिया को दिखाने के लिए यहाँ लाइट से जलाई जाती हैं और सफाई कर्मी आकर सड़कों पर झाड़ू लगाते हैं ताकि लोगों को लगे कि यहाँ अभी भी लोग रह रहे हैं। बोड़ी अमेरिका। अठारह सौ छियासी में इस जगह की खोज की गई थी। उस समय यहाँ मौजूद लोहे की खदानों की वजह से कई लोग यहाँ आकर बसने लगे थे, लेकिन धीरे धीरे जब लोहे की मात्रा घटने लगी तो लोग इस जगह को छोड़कर जाने लगे। आज से यह शहर वीरान पड़े हैं। शंघाई चीन। शंघाई शहर में नौ गाँव नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया था, लेकिन साल 2001 में शुरू हुए प्रोजेक्ट में कई तरह की मुश्किलें आ गई, जिसके बाद एक एक कर सारे शहर को डेवलपमेंट रुक गया। आज सारा शहर वीरान है। प्रिप्यात यूक्रेन। बेलारूस के बॉर्डर पर बसे इस शहर में हुए न्यूक्लियर हादसे के बाद से इस शहर वीरान है। यहाँ रहने वाले लोगों के लिए खतरनाक हो सकता है, इस वजह से इसे खाली करवा दिया गया था। पोर्पस बेल्जियम। बेल्जियम के इस शहर में साल 2000 के बाद लोग गायब होने लगे थे। इसके पीछे की वजह आज भी सामने नहीं आई है। अब यहाँ के घरों में मात्र ग्यारह परिवार रहते हैं। ओरडोर सुलग्लेन फ्रांस। 10 जून 1944 को एक ऑफिसर को यह सूचना मिली कि इस शहर में उनके एक साथी को बंधक बनाया गया है, जिसके बाद उसने छुड़ाने के लिए उन्होंने शहर खाली करवाकर पूरा शहर तबाह कर दिया गया। तब से अब तक यहाँ ये शहर वीरान है। कयाकोय तुर्की। साउथ वेस्ट तुर्की से आठ किलोमीटर दूर बसे इस शहर में 1923 तक लोग रहा करते थे, लेकिन आज इस शहर में कोई नहीं रहता। यहाँ के चर्च और म्यूजियम इस जगह को काफ़ी डरावना बना देते हैं।